So hello guys, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। तो स्वागत है आप सबका Jurassic World the game के एक और नए एपिसोड में। और गाइस ये हमारा होने वाला है एपिसोड नंबर ट्वेंटी। तो चलिए भाई लोग शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का एपिसोड।
स्टार्ट दिशा।
तो सबसे पहले सादिक कलीम भाई ने हमको कमेंट करा है, सॉरी अगर मैं नाम गलत ले रहा हूँ तो। तो सबसे पहले उन्होंने कमेंट करा है कि भाई तुम्हारे पास इतने सारे बक्स कहाँ से आए। तो thank you भाई सबसे पहले तो कमेंट करने के लिए, और दिल से अच्छा लगता है यार जब तुम लोग कमेंट करते हो तो। तो मेरे पास इतने सारे बक्स कहाँ से आए? तो यार देखो, ये एक दिन में नहीं आए हैं, बहुत दिन से मैं कलेक्ट कर रहा था और मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करता बक्स का। मैं ऐड देख लेता हूँ लेकिन बक्स यूज़ नहीं करता। तो बहुत दिन से कलेक्ट करते करते मेरे पास अराउंड थर्टी थाउजेंड हो चुके थे, जो कि अभी ग्यारह हज़ार हो चुके हैं कम होकर के। और रही बात कि मैंने कहाँ से कलेक्ट किए थे तो वो भी मैं बता देता हूँ। सबसे पहले जो तुम्हें नीचे के साइड में फ्री गिफ्ट का ऑफ़र दिख रहा होगा उसे कलेक्ट करना है और उसके अंदर आपको मिल सकते हैं ग्रीन बक्स। तो देख सकते हो तुम लोग, मुझे ग्रीन मनी नहीं मिला, बट मैं ऐड देख करके दोबारा से इसको ओपन कर सकता हूँ। तो मैं पहले एक ऐड देख लेता हूँ, उसके बाद मिलते हैं। ऑलराइट गाइस, तो मैंने ऐड देख लिया है और अभी इस पैक को ओपन करते हैं। तो जैसा तुम लोग देख सकते हो मुझे दस बक्स मिल चुके हैं। तो इस तरह तुम कलेक्ट कर सकते हो, ज़्यादा नहीं मिलते, लेकिन ये पैक दिन भर में कम से कम तीन चार बार तुम ओपन कर सकते हो, तीन घंटे में एक बार आता है। तो इससे भी तुम कलेक्ट कर सकते हो अच्छा खासा बक्स। और रही बात दूसरे मेथड की, तो वो होता है तुम्हारा डेली मिशन, जो तुम्हें हर दिन मिशंस आते हैं तुम उन्हें कंप्लीट करके डेली ग्रीन मनी ले सकते हो। तो जैसा तुम लोग देख सकते हो, use three different classes of aquatic creature. तो इस मिशन को कंप्लीट करने से तुम्हें पचास बक्स मिलेंगे। और जैसे ही तुम यहाँ के आठ मिशंस कंप्लीट कर लोगे तो तुम्हें एक पैक मिलेगा जिसके अंदर तुम्हें फोर्टी फाइव ग्रीन मनी मिलेंगे। तो यार यहाँ से तुम around daily hundred green money कमा सकते हो। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा मेथड है। तो अगला जो तरीका है वो है ट्रेड हार्बर। तुम अगर डेली ट्रेड हार्बर को चेक करते हो तो तुम्हें एक ना एक अच्छे ऑफर ज़रूर मिल जाएंगे, जिससे तुम्हें अच्छा खासा ग्रीन मनी मिल सकता है ट्रेडिंग करके। मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, शायद मेरे पास कोई अच्छा ऑफर आया होगा अभी। तो जैसा तुम लोग देख सकते हो मेरे पास दो ट्रेड्स आए हैं ग्रीन मनी के लिए। तो एक में है नाइन्टी सिक्स डी एन ए के बदले थर्टी वन ग्रीन मनी। तो ये वाला ट्रेड अच्छा लग रहा है तो मैं इसको ले लेता हूँ। तो गाइस ये थे कुछ तरीके जिनसे तुम फ्री में ग्रीन मनी कमा सकते हो। होपफुली तुम लोगों को समझ में आया होगा।
या फिर तुम लोगों को पहले से ही पता होगा, अगर पता था तो कमेंट में बता देना। तो गाइस अभी आ जाते हैं अपने इवेंट्स पर। तो अभी हमको कंप्लीट करना है जनरेशन टू फ्यूरी, जिससे हमको एक जनरेशन टू वाला टी-रेक्स मिलेगा। तो मैंने दो फाइट्स या फिर तीन फाइट्स ऑलरेडी ले करके रखी हुई है और एक आखिरी फाइट बची हुई है, तो हम उसको अभी कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलते हैं सीधा बैटल में। तो गाइस इतने अच्छे डायनासोर्स नहीं आए हैं, इसका फ्लायर जो है वो काफ़ी तगड़ा है, बाकी सारे डायनासोर्स ठीक ठाक ही है। तो मैं सोच रहा हूँ कि एक फ्लायर ले जाऊँ। तो चलिए गाइस पीटी को सिलेक्ट कर लेते हैं हम, और उसके बाद दो सुपर हाइब्रिड डायनासोर। तो देखते हैं क्या होता है बैटल के अंदर। वैसे मैं ही जीतूंगा मुझे पता है, क्योंकि दो सुपर हाइब्रिड डायनासोर्स उतार दिए मैंने। ओके गाइस, तो आ चुका है इसका जनरेशन टू वाला टी-रेक्स और ये वन शॉट किल है। तो भाई ये एक फटके में उड़ जाएगा, तो इसको तो उड़ाना पड़ेगा। तो चलिए गाइस इसको वन शॉट किल कर देते हैं हम लोग। और भाई इसका टी-रेक्स मर गया। और अभी आ जाता है इसका हर्बीवोरस डायनासोर, जो कि पता नहीं कौन सा है, पैरासोर का कुछ है। तो देखते हैं ये दो के दो अटैक देगा। ओके, तो इसने दो के दो अटैक दे दिए और इसने मेरे पीटी को डाउन कर दिया। लेकिन गाइस हमारा कार्निवोरस डायनासोर जो कि हमारा सुपर हाइब्रिड है वो आ चुका है और दो के दो अटैक दे करके मैं इसको डाउन कर दूंगा। और गाइस इसका फाइनल डायनासोर आ चुका है जो कि है फ्लायर, और इसका नौ सौ का डैमेज है। तो ये दो के दो अटैक दे करके मेरे को यहाँ पे डाउन कर देगा। लेकिन गाइस हमारा सुपर हाइब्रिड डायनासोर जो कि है मोनोलोफोसोरस, इससे मैं तीन के तीन अटैक दे करके इसको उड़ा दूंगा सीधा, डायरेक्टली गेम ख़त्म। तो गाइस यहाँ पर हमने ये बैटल भी जीत ली है और हमारा मिशन कंप्लीट हो चुका है, जो कि हमारे मोनोलोफोसोरस ने कंप्लीट कराया है। तो यार हमारा सुपर हाइब्रिड ओ पी है। और अभी हमको रिवार्ड रिवॉर्ड देख लेना है कि हमको क्या मिलता है। वैसे जनरेशन टू वाला ही मिलेगा टी-रेक्स, पता है। तो गाइस इस कार्ड को करते हैं जल्दी से ओपन, और D N A, green money और फूड मिला, और आखिरी में हमारा टीराइनोसोरस रेक्स जनरेशन टू का कार्ड मिल चुका है हमको, और six hundred fifty J W points. और गाइस यार यहाँ पे देख लो टी रेक्स जनरेशन टू का डी एन ए अनलॉक हो चुका है। पता नहीं कैसे इतने बार फाइट ली है मैंने जनरेशन टू वाले में, लेकिन आज तक कभी अनलॉक नहीं हुआ। लेकिन पहली बार हमारा जनरेशन टू वाला डी एन ए अनलॉक हो चुका है। तो गाइस अभी तो हमको जनरेशन टू वाला टी रेक्स मैक्स करना होगा, क्योंकि यार उसका डी एन ए अनलॉक हो चुका है। तो ये भी हम बहुत ही जल्द कर देंगे। और हमारा देख सकते हो तुम लोग ten thousand J W point हो चुका है। तो अभी इसका क्रेट ओपनिंग करना पड़ेगा, क्योंकि यार टेन थाउजेंड पर हम हमेशा जे डब्ल्यू की क्रेट ओपनिंग कर देते हैं।
तो अभी एक सॉलिड गोल्ड पैक खरीदते हैं और देखते हैं हमको कौन सा डायनासोर मिलने वाला है। ओके गाइस, तो मैंने खरीद लिया है सॉलिड गोल्ड पैक और अब इसको करते हैं ओपन और देखते हैं हमको क्या मिला है। तो सबसे पहले मिला है डी एन ए और उसके बाद भी हमको मिला है डी एन ए और उसके बाद भी हमको मिला है डी एन ए और लास्ट में हमको मिला है ये हर्बीवोरस डायनासोर, जो कि तीन पड़े हुए हैं मेरे पास ऑलरेडी और ये चौथा हो जाएगा। तो अच्छी बात है, हम इसको इवॉल्व करके हाई लेवल का बना सकते हैं। वैसे इसका डैमेज काफ़ी ज़्यादा जाता है, तो हमारे पास ग्रीन टाइप के डायनासोर ज़्यादा हो जाएंगे अब। तो गाइस आज की हमारी बैटल अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना और अगर ten thousand J W point की क्रेट ओपनिंग अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मैं मिलता हूँ तुमसे अगले एपिसोड में, तब तक तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो।
नहीं।